हालो फ्रेंड स्वागता है आप सभी का मेरे चैनल शायना गोयल पर सो फ्रेंड बिए एंटरेंस एक्जाम आपका हो चुका है ठीक है आपकी जो अब्जेक्शन लगानी है आपको आप सभी लगा चुके होंगे चाहे वो टीचिंग पोटेंशल पर है जिसको मेंटल अबिलिटी पर भी लग रहा है तो देखो युनिवर्सटी वालों ने साफ पस्ष्ट बता दिया है कि आप अब्जेक्शन लगाएंगे कैसे जिस तरह मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको विद प्रूफ बताया था ठीक है कि किस तरह से अब्जेक्शन लगानी है question number बताना है आपने सही option बतानी है and then evidence अगर evidence किस तरह से लगाते है कि या तो आपके पास कोई book है ठीक है किसी writer की तो उसमें वो चीज as it is question mentioned है या फिर online आपको कोई book मिलती है तो इस तरह से evidence वो चीज़ का आप लगा सकते है ठीक है तो वो time जो है आर्ज दुपहर दो बजे तक ही है जो आप objection अपनी लगाना चाते है आंसर की के related यहां पर आप देख सकते हैं time schedule सारा ठीक है अब देखो इस वीडियो में सिरफ यह चीज नहीं हम कौन-कौन से subject combinations आपके बनेंगे आपकी counseling कैसे होगी कब होगी ठीक है merit list किस तरह से जाएगी तो admission कब होगा यह सारी की सारी proper detail आपको मैं एक overview इस वीडियो में देने वाली हूँ तो एक बर informative सी वीडियो है ध्यान से समझ लेना थोड़ा mind में picture clear हो जाएगी कि कैसे आपकी admission तक का procedure जो है वो follow होगा सो देखे पहली सबसे पहली बात तो objection आपका आज काम क्या कि दो वज़े से पहले तक जो भी objections लगानी है with evidence आप उनको email कर देंगे pb beard admission 2023 at the red gndu.ac.in पर ठीक है उसके बाद next हमारा क्या आता है कि जो आपकी seats देखो college की list है चाहे तो आप university की web portal पर भी check कर सकते है otherwise college की जो list है वो में सारी अपने telegram channel पर upload कर दूँगी वहाँ पर colleges की list आप देख सकते हैं कौन-कौन से colleges है जो beard कर वा रहे हैं आपकी region में देखो कौन सा है पहले से ही choose करके रख लो कि जब counseling आई तो आपने कौन-कौन सी choices आप fill कर सकते हैं जो आपको मिलेंगे उसमें से आप कौन सी select करेंगे ठीक है यह सारा काम पहले ही करने वाला आपकी counseling से पहले अब देखो display of seats and subject combinations available in the college अब हर college हर subject नहीं करवाता है तो यह चीज़ ध्यान रखने वाली है कि जो भी college आप select कर रहे हो पहले देखो उसमें जो आप subject combination लेना चाहते हो या फिर आपके degree के according जो बनता है subject combination क्या वो college वो subjects combine करके आपको दे रहा है या नहीं दे रहा है तो दूसरा college चूज करो ठीक है क्योंकि subject के साथ आप हेर फेर मत कर लेना बहुत important है आपके सही subjects चूज करना और इस पर अलग से वीडियो में आपको बना कर भी बताऊंगी कि अगरा parts background से हैं या फिर आपने ये subject लिया है तो आपका कौन सा major subject बनेगा ठीक है इस वीडियो में आगे आपको पता लगेगा major subject की importance क्या है और आपको seats पता लग जाएगी किस college में कितनी seats हैं ठीक है ये display कब होगा 7 अगस्त को online ये सब कुछ online display होने वाला है तो I suggest you कि आप videos तो जरूर देखें लेकिन अपनी पुष् result है result की बात करें तो ये आजाएगा आपका 8th August 2023 को शाम 5 बजे तक ठीक है तो आपका जो application number है आपका roll number है वो आप अपने पास रखिए भूल मत जाईएगा ठीक है आपके पास आपकी copy है candidate copy तो वहाँ से आप अपना result जो है चेक कर सकते हैं उसके बाद है जिन बच्चों क qualified degree marks for candidate जिनका भी result नहीं आया था ठीक है तो वो उनके marks फिल होने रहते हैं graduation के हैं या फिर जो भी आपकी degree आप करके आये हो final semester के result नहीं आया होता न तो 9 अगस्त से लेकर भी अगस्त तक 20 अगस्त तक का last time है कि इसके बीच में आपका result आजाएगा तो आप उसको online update कर है ठीक है जी उसके बाद start होती है आपकी counseling counseling किसके basis पर होगी आपकी merit basis पर यहां पर देखो provisional merit list आपको 19 अगस्त को दी जाएगी लेकिन जो first counseling है ना online choice filling by candidates for major subject combination and colleges तो यह आपको बता दिया जाएगा कौन से बच्चों की counseling first हो रही है वो भी जिनके marks ज्याद है उस basis पर हो अलग video बना कर सब के लिए बताऊंगी जो भी ऐसी से हैं भी कॉम के लिए हैं भी यह के लिए हैं ठीक है जी तो वह आपके लिए बहुत important है क्योंकि यह चीज़ करना first is your subject second is your college ठीक है यह दोनों चीज़े बहुत important है बीएड के लिए तो यह दोनों चीज़े पहले से ही अ अगस्त को आएगी ठीक है जी allocation of seats online आपको 23 अगस्त को मिल जागी यह सारे procedure के बाद जो है उसके बाद second online counseling होगी जिन बच्चों का list में जिनका इन बच्चों के बाद first counseling में जिनकी turn नहीं आई तो उनको second counseling में chance दिया जाएगा सब कुछ marks basis पे होगा merit basis पे होगा ठीक है जि इसके बाद shifting of college फिर merit list यह सब procedure इस तरह से चलता जाएगा and finally आप देख सकते हैं आपका जो tentative regular classes का schedule है यह 11 September से 2023 से start हो जाएगा ठीक है complete information एक बार overview आपके लिए जानना जरूरी था किस तरह से सब कुछ होने वाला है बाकी अब जो marks आएंगे अपके उसके पता लगेगा and your subject combinations जो आप लेने वाले हैं वो ध्यान से अपने mind में रखिएगा जो भी मैं वीडियो बना आने वाली हूं अभी ठीक है आपके लिए sessions आने वाले हैं about the major subject choices वो follow करें क्योंकि GNDU ने latest जो choices बताई हैं आपके course के according वो ही मैं आपके साथ discuss करने वाली हूं आने वाले sessions में so friends ये वीडियो आपको helpful रही हूँ इसे like and share जरूर कीज़ेगा and see you in the next video चल्दान की वाचेंग आने वाले हूं